हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, Mansukh Hiren हत्या केस में और Antilia Case में एक बहुत बड़ी अपडेट आई है जो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। दरअसल NIA ने मुंबई के पुलिस ऑफिसर सुनील माने को Mansukh Hiren हत्या केस में और Antilia Case में आज अरेस्ट कर लिया है। जी हां दोस्तों, NIA ने थर्ड पुलिस ऑफिसर हैं, ये मुंबई के थर्ड पुलिस ऑफिसर हैं जिसको NIA ने अरेस्ट किया है। इसके पहले आप जानते हैं कि सचिन वाजे और रियाजुद्दीन काजी को NIA ने अरेस्ट कर लिया था और वो अभी जुडिशियल कस्टडी में हैं। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि मुंबई के पुलिस ऑफिसर सुनील माने को थर्सडे, बृहस्पतिवार को पूछताछ के लिए NIA ने बुलाया था। घंटों उनसे पूछताछ हुई थी और उसके बाद आज NIA ने सुनील माने को अरेस्ट कर लिया है। Sunil Mane unit 11 of Mumbai crime branch, Mumbai crime branch के यूनिट 11 के इंचार्ज थे। दोस्तों, इन पर आरोप यह है, NIA ने आरोप यह लगाया है कि ये Mansukh Hiren हत्या केस में इन्वॉल्व है और ये सचिन वाजे को इस क्राइम करने में सहायता किया था, उनका हेल्प किया था। दोस्तों, आपको बता दूं कि सुनील माने ये जो पुलिस ऑफिसर है, इसको 2020 मई में भी ट्रांसफर किया गया था modus operandi branch, MOB branch में, क्योंकि एक एक्यूज्ड है उसने इस पर इल्जाम लगाया था कि इसने पैसा मांगा था, पैसा का डिमांड किया था, तब इसको ट्रांसफ़र कर दिया गया था। और उस समय जो जॉइंट कमिश्नर ऑफ पुलिस थे मुंबई के, उन्होंने कहा था कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रांसफ़र है। उन्होंने कहा था ये एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रांसफ़र है, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि इन पर पैसा मांगने का, रुपए मांगने का आरोप लगाया गया था उस वक्त। तो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि सुनील माने ये जो मुंबई के पुलिस ऑफिसर हैं जिनको NIA ने अरेस्ट किया है, इनको आज NIA, NIA कोर्ट में, NIA जो कोर्ट है वहां पे इनको प्रोड्यूस किया जाएगा और NIA इसकी कस्टडी मांगेगी, NIA इसकी कस्टडी मांगेगी। और एक और खबर है दोस्तों, आज रियाजुद्दीन काजी मुंबई के पुलिस ऑफिसर हैं और सचिन वाजे, इनका भी दोनों का जुडिशल कस्टडी आज समाप्त हो रहा है, तो इनको भी वही NIA कोर्ट में पेश किया जाएगा जहां पे सुनील माने को पेश किया जा रहा है। तो दोस्तों, ये बहुत बड़ी अपडेट है। ये तीसरा पुलिस ऑफिसर मुंबई के हैं जिन्हें NIA ने अरेस्ट किया है और इससे बहुत कुछ निकलने की उम्मीद है, क्योंकि ये बहुत कुछ जानता है Mansukh Hiren हत्या केस में और Antilia Case में, और इससे सचिन वाजे के बारे में भी बहुत कुछ पता चलेगा और रियाजुद्दीन काजी के बारे में भी बहुत कुछ इससे पता चलेगा। तो दोस्तों, जैसे जैसे इन्फॉर्मेशन आते रहेंगी मैं आपको देता रहूँगा। मिलता हूँ अगले वीडियो में। Bye bye.